प्रश्न दस, निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनखंडन कीजिए। तो प्रश्न दस का पहला है सत्ताईस बाई क्यू प्लस एक सौ पच्चीस जेड क्यू। तो ये है प्रश्न। तो सत्ताईस बाई क्यू को हम लिख सकते हैं तीन बाई का होल क्यू। सत्ताईस बाई को बाई क्यू को हम क्या लिख सकते हैं, तीन बाई का होल क्यू। और एक सौ पच्चीस जेड क्यू को हम लिख सकते हैं पाँच जेड का होल क्यू। ये कैसे हो गया? तो देखिए सत्ताईस तीन का घन है, सत्ताईस तीन का घन है, यानी तीन को तीन बार गुना करने पे सत्ताईस आता है, तो सत्ताईस को हम लिख देंगे तीन का घात तीन, तो बाई का घात भी तीन है, यानी तीन बाई और पूरा पे घात तीन लिख लेंगे। और एक सौ पच्चीस किसका घन है, तो पाँच का घन है, यानी पाँच गुना पाँच गुना पाँच एक सौ पच्चीस होता है, तो एक सौ पच्चीस को हम लिख लेंगे पाँच का घात तीन और जेड का भी घात तीन है साथ में, तो पाँच जेड पे पूरा पे घात तीन दे देंगे इस तरह से। तो ये हो गया है A cube plus B cube के सूत्र पे। तो A cube plus B cube बराबर होता है ए प्लस बी गुना A square minus A B plus B square. तो देखिए ए के जगह पे तीन बाई है और बी के जगह पे पाँच जेड है, यानी A cube plus B cube, A cube plus B cube. तो ए के जगह पे तीन बाई और बी के जगह पे कौन है, पाँच जेड। तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे। तो A cube plus B cube बराबर ए प्लस बी यानी तीन बाई प्लस पाँच जेड, तीन बाई प्लस पाँच जेड गुना ए स्क्वायर। तो ए में कौन है, तीन बाई, तो तीन बाई का square minus A B, A में कौन है, तीन बाई और बी में कौन है, पाँच Z plus B square, B में कौन है, तो बी में पाँच जेड है, तो लिख लेंगे यहाँ पे पाँच जेड का स्क्वायर और यहाँ पे मंझला कोष्टक को बंद कर देंगे। तो देखिए A cube plus B cube बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस बी गुना A square minus A B plus B square. तो इसको हम नीचे लिखें क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं है इधर। तो ए प्लस बी गुना A square minus A B यानी ए गुना बी, बीच में बिंदु है यानी गुना में है, बीच में बिंदु का मतलब गुना में है, तो minus A B plus B square, इस तरह हम इसको लिख लेंगे। तो इसका उत्तर हो जाएगा यानी तीन बाई प्लस पाँच जेड को इसी तरह रहने देंगे, तीन बाई प्लस पाँच जेड तीन बाई प्लस पाँच जेड गुना, अब छोटा कोष्टक लगा लेंगे तो तीन बाई का वर्ग, तो तीन का वर्ग नौ और बाई का वर्ग यानी तीन का वर्ग क्या होगा नौ, तीन तिहाई नौ, तो लिख लेंगे नौ बाई का वर्ग। तीन बाई पे वर्ग क्या हो जाएगा, तो तीन का वर्ग नौ होता है और बाई का वर्ग यानी नौ बाई का वर्ग लिख लेंगे। अब इसको गुना कर देते हैं तो माइनस पाँच तिया पंद्रह बाई जेड, देखिए माइनस और ये दोनों गुना में है तो पाँच तिया पंद्रह बाई जेड हो जाएगा, यानी माइनस पंद्रह बाई जेड प्लस पाँच जेड का वर्ग, तो पाँच का वर्ग पच पचे पच्चीस, पाँच का वर्ग क्या होगा पच्चीस, और जेड का वर्ग यानी जेड का वर्ग, और कोष्टक को बंद कर देंगे तो पाँच का वर्ग पच्चीस और साथ में जेड का वर्ग लिख देंगे, तो ये हो गया इसका उत्तर यानी इसका गुणनखंड। तीन बाई प्लस पाँच जेड गुना नौ बाई स्क्वायर माइनस पंद्रह बाई जेड प्लस पाँच पच्चीस जेड स्क्वायर। तो इसको यहाँ तक भी रहने देंगे तो भी ठीक है, नहीं तो इसको इस तरह से सजा करके लिख लेते हैं। तीन बाई प्लस पाँच जेड गुना नौ बाई स्क्वायर प्लस पच्चीस जेड स्क्वायर माइनस पंद्रह बाई जेड। तो बस यहाँ पे क्या किए हैं, प्लस पच्चीस जेड स्क्वायर को यहाँ पे लिख लिए हैं और पंद्रह बाई जेड यानी माइनस पंद्रह बाई जेड को अंत में लिख लिए हैं, तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इस तरह भी हम इसको लिख सकते हैं। तो इसका गुणनखंड हो गया तीन बाई प्लस पाँच जेड गुना नौ बाई स्क्वायर प्लस पच्चीस जेड स्क्वायर माइनस पंद्रह बाई जेड। तो इस तरह से प्रश्न दस का पहला हल करेंगे।
दूसरा, तो दूसरा प्रश्न है चौसठ एम का घात तीन माइनस तीन सौ तैतालीस एन का घात तीन। तो चौसठ एम का घात तीन माइनस तीन सौ तैतालीस एन का घात तीन। तो चौसठ एम का घात तीन को हम लिख सकते हैं चार एम और पूरा पे घात तीन माइनस तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस को हम लिख सकते हैं तीन सौ तैतालीस एन का घात तीन को हम लिख लेंगे सात एन का घात तीन। क्यों लिख लेंगे ऐसा? तो चौंसठ चार का घन है, यानी चार गुना चार गुना चार क्या होता है चौंसठ। तो चौंसठ को हम लिख देंगे चार का घात तीन और तीन सौ तैंतालीस को लिख देंगे सात का घात तीन, क्योंकि सात गुना सात गुना सात तीन सौ तैंतालीस आता है, यानी सात सते उनचास, उनचास सते तीन सौ तैंतालीस और चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ। तो इस तरह हम लिख देंगे इसको। और एम का घात तीन है तो एम भी साथ में लिख करके घात तीन दे देंगे, और यहाँ एन का घात तीन है तो एन भी साथ में लिख करके पूरा पे घात तीन दे देंगे। तो ये आ गया A cube minus B cube के सूत्र पे। तो A cube minus B cube बराबर होता है ए माइनस बी गुना A square plus A B plus B square. देखिए A cube minus B cube बराबर ए माइनस बी गुना A square plus A B plus B square. तो ए के जगह पे चार एम है और बी के जगह पे कौन है, सात एन है। ए के जगह पे चार एम है और बी के जगह पे सात एन है। तो A cube minus B cube बराबर ए क्यू माइनस बी क्यू बराबर क्या लिख लेंगे, ए माइनस बी गुना A square plus A B plus B square. तो इसको हम लिख लेंगे A cube minus B cube बराबर ए माइनस बी, यानी ए में कौन है चार एम, बी में कौन है सात एन, यानी ए माइनस बी गुना ए स्क्वायर, ए में कौन है चार एम, तो चार एम का square plus A B plus A B, A में कौन है चार एम गुना बी में कौन है सात एन है प्लस बी स्क्वायर, तो plus B square, B square को हम नीचे लिख लेते हैं यानी सात एन का स्क्वायर, और मंझला कोष्टक को बंद कर देंगे इस तरह से। तो A cube minus B cube बराबर होता है ए माइनस बी गुना, यानी कोष्टक लगा देंगे, तो ए माइनस बी गुना ए स्क्वायर प्लस ए बी यानी ए गुना बी, बीच में बिंदु का मतलब क्या है, गुना में है, तो ए गुना B plus B square plus B square. तो इस तरह हम इसको लिख लेंगे। तो अब इसको हम लिख लेंगे चार एम माइनस सात एन को चार एम माइनस सात एन, फिर छोटा कोष्टक लगाएंगे तो चार एम का वर्ग, चार का वर्ग क्या होगा सोलह, चार का वर्ग सोलह और एम का वर्ग यानी सोलह एम स्क्वायर। तो चार एम का वर्ग यानी चार का वर्ग क्या होगा सोलह, चार चौक सोलह और एम का वर्ग इस तरह लिख देंगे, चार एम पे पूरा पे वर्ग है तो इसको लिख देंगे सोलह एम स्क्वायर प्लस, अब गुना कर देंगे क्योंकि बीच में बिंदु है, इसका मतलब क्या है गुना में है, तो सात चौक अट्ठाईस एम एन क्या आ जाएगा अट्ठाईस एम एन यानी प्लस अट्ठाईस एम एन प्लस, अब सात का वर्ग यानी सात सते उनचास, एन का वर्ग यानी एन का वर्ग, इस तरह हम इसको लिख लेंगे। तो इसका गुणनखंड हो चुका है चार एम माइनस सात एन गुना सोलह एम स्क्वायर प्लस उनचास, ये सोलह एम स्क्वायर प्लस अट्ठाईस एम एन प्लस उनचास एन स्क्वायर। तो इसको हम अगर यहाँ तक भी छोड़ दे तो भी सही है, नहीं तो इसको हम अगर चार एम माइनस सात एन, चार एम माइनस सात एन गुना सोलह एम स्क्वायर प्लस उनचास एन स्क्वायर प्लस अट्ठाईस एम एन इस तरह लिख देंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। बस क्या किए हैं उनचास एन स्क्वायर को यहाँ पे लिख लिए हैं और अट्ठाईस एम एन को अंत में लिख लिए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इसको इस तरह भी हम लिख सकते हैं। तो चार एम माइनस सात एन गुना सोलह एम स्क्वायर प्लस उनचास एन स्क्वायर प्लस अट्ठाईस एम एन, तो इस तरह से सजा करके इसको लिख देंगे। तो इसका गुणनखंड क्या हो गया चार एम माइनस सात एन गुना सोलह एम स्क्वायर प्लस उनचास एन स्क्वायर प्लस अट्ठाईस एम एन। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।